बिस्मिल्लाही रह्माने रहीम असलालेकूं फ्रेंज वेल्कम बैक टू मैं चैनल हीना हेल्ट फ्रेंज आज किस वीडियो में मैं आप लोगों को प्रोटीन पाउडर कैसे घर पे बनाना है उस बारे में बताने वाली हूँ इसको कैसे इस्तमाल करना है उस बार में बताने वाली हूँ अगर आप कंसीव करने के लिए ट्राइ कर रहे हैं या फिर कंसीव करना चाते हैं तो आपको एक या दो मेने पहले से ही इस प्रोटीन पाउडर को लेना स्टार्ट कर देना है ये आपकी गर्भाट शे को भी मस्बूत करती है और साथ में आपको कंसीव करने में मदद करती है तो चलिए दोस्तों वीड़ों को स्टार्ट करते हैं वीड़ों को स्टार्ट करने से पहले यही बोलूझा आप टोकस एक शिकायत है कि आप लोग मेरे बीना बोले बिल्कुल भी लाइक नहीं करते लाइक करने के बिल्कुल पैसे नहीं लगती तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और इसको 1000 लाइक तक पहुचा दो और फ्रेंज में भी इसको जरूर शेयर करना ताकि लोगों की हेल्प हो सके और अगर चैनल पे नहीं है तो चैनल के सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी ओन कर ले सबसे पहले में यहाँ पर आपको बता देती हूँ कि आपको क्या के इंक्रीडेंट लगने वाले हैं आपको पांच तरह के नट्स ले लेने हैं जिसके अंदर आती है एक मोंग फली, बादाम, काजू, पिस्ता और अक्रोट ठीक है यहाँ पर मैंने सारे हिंदी के नाम बता है क्योंकि लोगों की शिकायत रहती कि मैं आप इंग्लिश में नाम बता दे हो इसलिए आज मैंने यहाँ पर सारे हिंदी के नाम बता है लेकिन मैं उपर इमेज पर हिंदी और इंग्लिश दोनों के नाम दे दूँगी ताकि आपको confusion ना हो जितनी भी यहाँ पर मैं आप लोगों को चीजे बता रही हो उन सारी चीजों की आपको quantity same रखनी है क्या करना है तवे पर हलकी आज पर थोड़ा सा भून लेना है ताकि इसकी जो raw smell है वो चली जाए ठीक है इसको जलाना नहीं है बिल्कुल हलका सा भूनना है इसको भूनने के बाद में आपको इसको mixer grinder में डालके एकदा महीन पाउडर सा पीस लेना है और आपका ये प्रोटेन पाउडर बनके रेडी है आप इसको एक air tight container में भरके फिल करके रख लीजे आप इसको करीबन एक से देड़ मेने तक आराम से यूज़ कर सकते हैं तो एक ही बार इसको बना लीजे बारवर बनाने की जंज़ट भी ना हो बाजार में मिलने वाले महेंगे पाउडरों से ये बहुत ही ज़ादा अच्छा किफायती और बहुत ही ज़ादा नाच्रल होता है इसमें कोई भी तरह की मिलावट नहीं होती इसलिए आप इसको हैजल प्री होके यूज़ कर सकते हैं अगर आप कंसीव करना चाते हैं तो आपको बता दू जब आप रात को सोने जाते हैं तब आपको एक ग्लास दूद के अंदर इस प्रोटीन पाउडर का एक चमच मिक्स करके पी जाना है और फिर उसके बाद सो जाना है दिन बर में हमें डॉक्टर भी बोलते हैं कि आप नच्स वगरा खाये लेकिन हमारे डेल जाएंगे और याप की पीज़े को भी मच्बूत करेंगा और ये एक से दो मेने में ही आपको रिजल्स देगा तो विश्रास के साथ मेंूंज करेंए आप इसको अपने हजबेंड को भी यह दूद्ध पिला सकते हैं अब बहुत से लोगों के मन में यह भी सवाल उट रहे हूंगे कि मैम क्या हम इसे पीरट के वक्त में पी सकते हैं तो मैं आपको बोलूँगी कि जी हां आप इसको पी सकते हैं पीरट की दिनों में भी आपको इसको कंटीनियू रखना है जो भी दूद बहुत करे ना है तो आप इसको पानी में भी मिक्स करके पी सकते हैं सुब हाक्त करना चाहते जो भी लूग कंसीफ करना चाहतें कोई प्रॉबलम में आपकी इनTON तो आप इस प्रोटीन पाउडर को बना के रख लीजे अपने घर में और डेली इसको यूज़ कीजे और एक से दो मेने में ही आपको इसका इंशालला जरूर रिजल्स पिलेंगे और आप कंसीब कर जाएंगे आप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो जरूर इसको लाइक करना और भी लोगों में शेयर करना और चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेन नोटिफिकेशन भी आउन कर ले जब तक के लिए अल्लाहाफिर